नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। shahrukh khan और deepika padukone की फिल्म Pathaan को लेकर विवाद कम होता हुआ नजर नहीं आ रहा है। आपके लिए बता दें कि अहमदाबाद में फिल्म के प्रमोशन के दौरान वीएचपी और बजरंग दल के कार्यकर्ताओं ने Pathaan फिल्म के फाड़े हैं पोस्टर और वहीं दूसरी तरफ हिंदू विश्व परिषद की तरफ से दी गई है धमकी और चेतावनी और कहा है कि इस फिल्म को नहीं रिलीज होने देंगे अहमदाबाद में। लगातार फिल्म को लेकर विरोध जो है वो बढ़ता जा रहा है, चाहे फिर हम बात अहमदाबाद की करें या फिर मध्य प्रदेश या Mumbai की, हर जगह पर फिल्म को बैन और ना रिलीज करने की चेतावनी लगातार दी जा रही है। जिस तरीके से फिल्म के गाने Besharam Rang को लेकर जो विरोध है वो बढ़ता जा रहा है और कहा जा रहा है कि इस गाने के जरिए सनातन की संस्कृति, सनातन संस्कृति और हिंदू धर्म को किया गया है टारगेट। आपके लिए बता दें कि जहां एक तरफ वो मॉल में जाकर ये तमाम पोस्टर फाड़े गए हैं और ये अहमदाबाद के अल्फान मॉल में स्थित मल्टीप्लेक्स में Pathaan फिल्म के पोस्टर लगाए गए थे और उस बात की जानकारी जैसे ही बजरंग दल और वीएचपी के कार्यकर्ताओं को लगी, वो वहां पर पहुंच गए और उन्होंने वहां पर पोस्टर फाड़े हैं, उन्हें पैरों से रौंदा, जिसके बाद पुलिस ने वहां पहुंचकर हालातों को कंट्रोल किया है। जिसके बाद उन्हें जो तमाम कार्यकर्ता वीएचपी और बजरंग दल के थे उन्हें हिरासत में लिया गया, पर कुछ समय बाद पुलिस ने उन्हें छोड़ भी दिया गया। तो वहीं दूसरी तरफ अहमदाबाद की यानी कि गुजरात की जो इकाई है वीएचपी हिंदू विश्व परिषद की, उनकी तरफ से इस वीडियो को सोशल मीडिया पर डाला गया है और कहा गया है कि हम इस फिल्म को रिलीज नहीं होने देंगे। और जहां एक तरफ वीएचपी है, बजरंग दल है, इसके अलावा तमाम और भी धार्मिक संगठन है जिनकी तरफ से इस फिल्म को लेकर लगातार विरोध जो है वो बढ़ता जा रहा है। कल भी खबर सामने आई थी कि किस तरीके से लोग जो है वो इस फिल्म का Boycott कर रहे हैं और ये फिल्म 25 जनवरी यानी कि गणतंत्र दिवस से एक दिन पहले रिलीज होने वाली है। फिल्म को लेकर लगातार पीआर काम कर रहा है। कहा जा रहा है कि फिल्म में देशभक्ति दिखाई गई है, देश से रिलेटेड ये फिल्म है, पर वहीं दूसरी तरफ विवाद जो है वो गहराता हुआ ही नजर आ रहा है, कमी की कोई बात नहीं की जा रही है। एक तरफ पीआर काम कर रहा है तो वहीं दूसरी तरफ तमाम जो धार्मिक संगठन है और इनके साथ देश की जो जनता है वो इस फिल्म का विरोध कर रही है। और कल भी shahrukh khan ने आस्क SRK को लेकर तमाम लोगों को जवाब दिए, जहां एक तरफ Pathaan को लेकर बातें की जा रही थी, Pathaan की फैमिली को लेकर यानी कि shahrukh khan की फैमिली को लेकर बातें की जा रही थी, उस पर भी shahrukh khan ने तमाम लोगों को रिप्लाई किया, जिसके बाद ये तकाजे लगाए जा रहे हैं कि इस रिप्लाई का क्या होगा फर्क, क्या shahrukh khan की फिल्म चल पाएगी थिएटर्स में या फिर लाल सिंह चड्ढा की तरह ही होगा Pathaan का भी हाल। खैर ये तो देखने वाली बात रहेगी, क्योंकि एक तरफ जनता लगातार इस फिल्म का Boycott कर रही है, फिल्म को लेकर सवाल उठाए जा रहे हैं, आरोप तक लगाए जा रहे हैं कि bollywood हमेशा से ही हिंदू, हिंदुत्व को हमेशा ही सॉफ्ट टारगेट पर रखता है और इसीलिए हमेशा सनातन को टारगेट किया जाता है। आज हिंदू विश्व परिषद बजरंग दल की तरफ से ये तमाम बातें की जा रही हैं। ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जिस पर लोगों की मिली-जुली राय जो है वो देखने के लिए सामने मिल रही है। कुछ लोगों का कहना है कि इस तरीके से ही फिल्म का विरोध होना चाहिए, पोस्टर ही नहीं, अगर इस फिल्म को रिलीज ही नहीं किया जाना चाहिए, क्योंकि इसमें जो चीजें दिखाई गई हैं, भगवा का अपमान दिखाया गया है, bollywood का ये एजेंडा है। तो वहीं दूसरी तरफ कुछ लोग जो हैं shahrukh khan को समर्थित, समर्थन करने वाले लोग हैं, shahrukh khan के फैन हैं और वहीं उनके नाम से जो पैरोडी अकाउंट चला रहे हैं, उनका ये कहना है कि बजरंग दल और वीएचपी के जो लोग हैं इस तरीके से हरकत कर रहे हैं, मॉल्स में जाकर पोस्टर्स को फाड़ रहे हैं, इन पर एक्शन लिया जाना चाहिए। दो तरीके की राय जो है वो आज Pathaan फिल्म को लेकर देखने के लिए सामने आ रही है। कुछ bollywood के कलाकार जो हैं वो सामने आ रहे हैं फिल्म के समर्थन में। स्वरा भास्कर से लेकर तमाम ऐसे कलाकार हैं जो ये कह रहे हैं कि भगवा रंग को रा-, पर राजनीति की जा रही है, फिल्म का सिर्फ विरोध जताया जा रहा है, boycott का असर नहीं पड़ेगा। तो वहीं दूसरी तरफ इसी bollywood से तमाम ऐसे भी लोग हैं, कलाकार हैं जो इस फिल्म का विरोध कर रहे हैं। आज धार्मिक संगठन और, और उनके कार्यकर्ता इस फिल्म को लेकर विरोध जता रहे हैं। तो कल, अ, टीवी जगत की दुनिया में शक्तिमान के नाम से जाने जाने वाले मुकेश खन्ना ने भी अपने व्लॉग में इस फिल्म और इस फिल्म में अश्लीलता जो दिखाई गई है उसको लेकर भी अपनी राय रखी थी और उन्होंने कहा था कि Pathaan के मेकर्स को अगर इस फिल्म में दिखाए गए सीन्स अगर बेशर्मी भरे नहीं लगते हैं और वो उन्हें अश्लील नहीं लगते हैं तो कल को ये लोग पॉन बनाएंगे और वो भी इन्हें अश्लील नहीं लगेगी। हमेशा से ही bollywood के द्वारा हिंदुत्व को टारगेट किया जाता है, पर अब जो है वो लोग जाग रहे हैं और इसीलिए फिल्म का boycott हो रहा है और मैं इस boycott का समर्थन करता हूं। इन तमाम बातों का जिक्र मुकेश खन्ना ने अपने एक व्लॉग में किया और उन्होंने सनातन संस्कृति और भगवा रंग को लेकर भी अपनी राय रखी कि कैसे shahrukh khan और deepika padukone की इस फिल्म में अश्लीलता को परोसा गया है। खैर, अगर अश्लीलता पे बात की जाए तो एक तरफ सेंसर बोर्ड की तरफ से भी अभी कुछ दिन पहले बयान सामने आया था और सेंसर बोर्ड ने इस पूरे मामले को लेकर कैंची चलाने की बात कही थी और कहा था कि Pathaan में से कुछ सीन्स को रिमूव किया जाएगा। पर सेंसर बोर्ड के उस बयान के बाद भी विवाद जो है वो कम होता हुआ नजर नहीं आ रहा है। पहले भगवा रंग, फिर अश्लीलता को लेकर बात उठाई गई और अब पूरी फिल्म को ही boycott करने की बात जो है वो सोशल मीडिया से लेकर सड़कों पर दिखाई दे रही है। एक तरफ बजरंग दल है, दूसरी तरफ हिंदू विश्व परिषद, तो वहीं दूसरी तरफ तमाम जो धार्मिक संगठन को चलाने वाले लोग हैं वो भी इसी तरीके की बातें कर रहे हैं कि फिल्म पर बैन लगना चाहिए। तो वहीं दूसरी तरफ SRK के समर्थक लोगों का ये भी कहना है कि shahrukh khan और उनके फैंडम पर कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है इस boycott का और फिल्म जो है वो करोड़ों का बिजनेस करेगी, क्योंकि shahrukh khan चार साल बाद पर्दे पर वापसी कर रहे हैं और इन तमाम चीजों पर Boycott का असर नहीं पड़ेगा। खैर, अगर चार साल के कमबैक की बात करें तो Pathaan के अलावा अगर हम Aamir Khan की फिल्म लाल सिंह चड्ढा की भी बात करें तो लाल सिंह चड्ढा को लेकर भी इसी तरीके से पीआर चलाया गया था, जिसमें ये तक जिक्र किया गया था कि Aamir Khan की फिल्म लाल सिंह चड्ढा पर कोई असर नहीं पड़ेगा क्योंकि वो भारतीय आर्मी पर आधारित फिल्म है और फॉरेस्ट गंप जो कि एक हॉलीवुड की फिल्म है उस पर ये फिल्म जो है वो रीमेक की गई है, भारतीय आर्मी को लेकर ये फिल्म बनाई गई है। पर वो फिल्म भी Aamir Khan ने तीन साल के बाद फिर एक बार जो है वो पर्दे पर नजर आए थे, पर फिल्म का क्या हाल हुआ था ये आज भी देश की जनता जानती है कि नेटफ्लिक्स ने भी अपनी डील जो है वो लाल सिंह चड्ढा के साथ कैंसिल कर दी थी, फिल्म के प्रोड्यूसर्स के साथ कैंसिल कर दी थी। और वहीं दूसरी तरफ प्रोड्यूसर्स ने भी मांगे थे अपने वापस, यानी कि जो प्रोड्यूसर यानी कि दूसरे जो प्रोड्यूसर थे उस फिल्म में वो Aamir Khan थे और उन्होंने डिस्ट्रीब्यूटर्स को पैसे तक देने का ऐलान कर दिया था, उन्होंने अपनी फीस भी नहीं ली थी। और आज वही बातें shahrukh khan की फिल्म Pathaan को लेकर की जा रही हैं। एक तरफ shahrukh khan के पुराने बयानों को लेकर भी आज जनता जो है वो काफी ज्यादा आक्रोश में दिखाई दे रही है कि इसी फैंडम के चलते shahrukh khan का एक इंटरव्यू सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जिस पर उन्होंने कहा है कि मैं छोटे-मोटे चीजों यानी Boycott को लेकर उन्होंने कहा कि Boycott से मुझे डर नहीं लगता और क्योंकि Boycott जो है वो एक हवा की तरह है और उससे सिर्फ झाड़ियां हिलती हैं। तो वहीं दूसरी तरफ deepika padukone का जेएनयू में जाना और वहां पर भारत तेरे टुकड़े होंगे कि टुकड़े-टुकड़े करने वाले लोग और जो नारे लगाने वाले कन्हैया कुमार जैसे लोगों के साथ deepika padukone का खड़ा होना, वो उनको अभी तक जो है देश की जनता उसी नाम से लगातार deepika padukone पर सवाल उठते हैं, चाहे फिर वो बात Pathaan को लेकर हो या फिर उस समय पर आई फिल्म छपाक को लेकर हो, क्योंकि छपाक में एक अच्छा मैसेज देने की कोशिश की गई थी पर deepika padukone की जेएनयू जाने के कारण उस फिल्म को भी एक बड़ी हार का सामना करना पड़ा था और वो फिल्म भी फ्लॉप हुई थी बड़े पर्दे पर। खैर, इस पूरे मामले पर आपकी जो भी राय हो आप हमें कमेंट करके जरूर बताइए। धन्यवाद।